क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पर आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं सेवेंथ जो Paid Group है हमारा 2020 EPFO एग्जामिनेशन के लिए, उसका ये है आपका स्टडी कम प्लान, पूरा स्ट्रेटजी, टेस्ट प्लान, सब कुछ इसमें यहाँ पे बताया जाएगा। कौन एजुकेटर की कौन सब्जेक्ट देखेगा, कब का आपका टेस्ट है, ये सारी चीज़ें। ये एक CRASH COURSE है क्योंकि 60 दिन बचे हैं, ठीक। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को पूरी चीज़ तो बताऊँगा कि भैया पॉलिटी के लिए, जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल के लिए क्या-क्या चीज़ें हमने दी हैं, लेकिन आखिरी में अब क्या करना है वो सिर्फ, अ, जो है आखिरी में मतलब सारी चीज़ें अब 60 दिन में क्या करना है वो भी मैं आपको इसके साथ में बताता चलूँगा, ठीक। तो सबसे पहले जल्दी से इसको कर लेते हैं। देखिए 9 फरवरी से 9 मई को जब तक पेपर है आपका तब तक के लिए है ये। अपना जो syllabus है वो आपको पता ही होगा, फिर से एक बार रिमाइंड करा दे रहा हूँ इन केस। <laughs> जनरल इंग्लिश जो है अजीत सर देखेंगे, freedom struggle, Indian freedom struggle जो है मैं देखूंगा, current event and development issues, ठीक। अब इसमें कई लोगों के क्वेश्चन ये आते हैं कि सर ज्योग्राफी इन्वायरमेंट तो है नहीं, तो उससे वो तो हम उसका जो है current affair भी नहीं पढ़ेंगे, ऐसा नहीं है, ठीक। अगर लेक त्सो मोरीरी अभी रामसार साइट नहीं बनी है तो ये current affair में पूछ सकता है। डेवलपमेंट इश्यूज़ की बात हो रही है, डेवलपमेंट इश्यूज़ में क्या इन्वायरमेंट का डेवलपमेंट है तो क्या नहीं पूछ सकता है क्या? हाँ, बेसिक वाले इकोसिस्टम की डेफिनेशन, ज्योग्राफी, ये माउंटेन प्लेन, ये सब नहीं पूछेगा, ठीक, जहाँ तक उम्मीद है और पिछली बार के पैटर्न बोल रहा है। तो ये वाला जो है करंट इवेंट और डेवलपमेंट इश्यूज जो है मैं और विकास मतलब अजीत सर और मैं देखूंगा इसमें। और आपका indian polity and economy में मेरे साथ रहेगा, ये आप पूछ सकते हैं। General accounting principles, general accounting principles लिखा हुआ है, अकाउंट चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं बनना है इसमें, ध्यान रखना, क्योंकि ये पेपर भी इसमें ओपन फॉर ऑल है, सारे ही स्नातकों के लिए है, सारे ही ग्रेजुएशन वालों के लिए है, तो कतई मत सोचना। और पिछली बार के क्वेश्चंस में आपको ये दिखता भी है, क्या पूछा, आई एफ आर एस की फुल फॉर्म, मतलब एन सी ई आर टी का अगर तीसरा दूसरा पा-, पांचवा पेज भी कोई पढ़ेगा इलेवेंथ क्लास की तब भी वो इस क्वेश्चन को कर सकता है। अगर वहाँ पे 7-8 क्वेश्चन आए तो मैं कहता हूँ नॉर्मल वाला बंदा जो भी है, जिसके पास कॉमर्स नहीं भी हो, जिसको डर लग रहा है इससे, अगर उसने खाली किस कितने टाइप के अकाउंट्स होते हैं, एक न्यूमेरिकल था वो वाला तो क्वांट का आप क्वेश्चन समझ सकते हो, इसमें कितना इंक्रीज हुआ, प्रॉफिट जो है कितना हुआ डिवाइड बाई जो है कितने पे था, इंटू इंक्रीमेंट को इंटू 100 करके क्वेश्चन आराम से निकाल सकते थे। तो 7-8 में से 5-6 क्वेश्चन तो आसानी से कर सकते हो आप, अगर आप नहीं भी हो Accountancy और कॉमर्स बैकग्राउंड के तब भी। तो जितने यहाँ पे प्रिंसिपल जित हम लोग ने ऑलरेडी एक पीडीएफ दे दिया, सिर्फ उसी को ही करना है। जितने भी डाउट आते जाएं वो पूछते रहना, ठीक, जितने भी पढ़ते रहो, कोई डाउट है पूछ लिया, सारे ज-, आपको वन टू वन दिए जाएंगे। Paid Group का यही सबसे बड़ा फ़ायदा है कि आपको वन टू वन यहाँ समझाया जाता है। वीडियो जो है हमारे बनते हैं तो वो फ्री होते हैं, सबके लिए होते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको पर्सनली क्या चीज़ स्पेसिफाइड तरीके से नहीं समझ में आ रहा वो यहाँ बताई जाती है, ठीक। Industrial relation Labour Laws का जो है ऑलरेडी पूरा जो है पापा वीडियो भी आ चुका है, पूरा इसका मटेरियल भी दिया जा चुका है। लेबर लॉ के बेसिक जो है क्विक रिवीजन सीरीज वाले पीडीएफ भी है, वीडियो भी है आपका। Industrial relation Labour Laws का जो है पूरा पापा वीडियो भी है, आपका जो है लेबर कोड से रिलेटेड जो Current Affair है उसका वीडियो भी है, पीडीएफ भी है। इकोनॉमिक सर्वे में क्या बताया गया लेबर रिफॉर्म से, वो भी आप लोग पीडीएफ फॉर्म में दिया गया है। तो ये तो कंप्लीट है। और एक चीज़ समझ लेना, जो ये तीन पॉइंट है, जनरल Accountancy प्रिंसिपल और Social Security in India और Industrial Relation Labour Law, इन तीनों में Industrial Relation Labour Law से करीबन तेईस से चौबीस क्वेश्चन आते हैं। तो ये वाली चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपको पढ़ाई करनी है, ठीक। सोशल सिक्योरिटी में क्या है, एक दो डेफिनेशन पूछ लेगा किसने दी क्या है, और बाकी सब government schemes है, ठीक। government schemes बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और वो जो है EPFO card आप लोग अगर मेरे देख रहे हो तो उसमें जो है सारी सारी ज़्यादातर कंप्लीट कराई जा रही है। Current Affair भी, ठीक, Current Affair भी जो है EPFO card से ही आप लोगों का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। बाकी जो बचेगा, मैंने ये सोचा कि एक मैं क्या करूँगा, इकोनॉमी, सुनिएगा ध्यान से, पॉलिटी और साइंस के लिए क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट में पिछले डेढ़ साल का Current Affair मैं आपका कवर करा दूंगा, ठीक। तो बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। जितना अब साठ दिन है तो ज़्यादा सोचने की जरूरत भी नहीं है, आपको जितना बताया जा रहा है बस उसको फॉलो कर लेना। अगर उसके जो हम लोग बताएं उसको कर लेना, उसके बाद जो कुछ भी करना है बचे हुए टाइम में वो करो, बात अलग है। लेकिन अब बहुत प्रायोरिटी पे होना चाहिए आपका EPFO एग्जाम। अगर आप हमारे साथ जुड़े हैं, ऑलरेडी ज्वाइन कर चुके हैं, और जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं उनके लिए बस यही निवेदन है कि थोड़ा सा प्रायोरिटी पे रखो, या मतलब दस बारह घंटे तो आपको देने पड़ेंगे। अगर आपने दे दिया तो आपका सिलेक्शन ज़रूर हो जाएगा। ध्यान रखना हमेशा, जिसने दो तीन साल से तैयारी की वो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन जिसने इन दो महीने में तैयारी नहीं करी उसका जो है वो होना बड़ा मुश्किल है, ठीक। तो ये वाली बात है। अगला जो टॉपिक है हमारा general science and knowledge of computer application, ठीक। जनरल साइंस की बात हो गई, कंप्यूटर एप्लीकेशन की बात हो गई, आकाश सर इसको देखेंगे। और जो है हमने इसकी लिस्टिंग्स दी हैं। अब आखिरी में हम पूरा मटेरियल देंगे आपको, ठीक। इसकी एनसीईआरटी की पापा वीडियो, पापा पीडीएफ सब कुछ मिलेगा, लेकिन लिस्टिंग्स भी मिलेंगी। मैं चाहूँगा कि आप लोग लिस्टिंग्स पे ज़्यादा ध्यान दें इस अंतिम समय में, ठीक है। और साइंस एंड टेक का जो है, जो Current Affair में होगा वो तो आप लोग को कराया ही जाएगा, जैसा कि मैंने अभी बताया, ठीक। कंप्यूटर एप्लीकेशन के लिए जो है अजीज आकाश सर आपको पूरा कराएंगे। इसके लिए ऑलरेडी पूरा पीडीएफ, पूरी वीडियो सब दिया हुआ है, आप लोगों को खाली उसको लेकर बैठ के देखना है। कहीं डाउट है तो यहाँ पे पूछना है, ये इसलिए बताया जा रहा है। जनरल जनरल मेंटल एबिलिटी और क्वांट, इसके लिए भी आकाश सर से आप पूछ सकते हैं, मेंटल एबिलिटी वाले मुझसे भी कोई पूछ सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ सिखाया जाएगा। इसमें बस ध्यान ये रखना है कि इसमें प्रैक्टिस की बहुत ज़रूरी है। कॉन्सेप्ट आपको मान लीजिए आ भी गया तब भी थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। इसीलिए मैंने हर दिन, अगर दस दिन दस घंटे मैं आपसे कह रहा हूँ तो दो घंटे मैं आपसे चाहता हूँ कि आप Current Affair ज़रूर करें। Current Affair एक साथ बैठ के आप सोचो कि मैं पाँच दिन में निपटा दूंगा, नहीं, रोज़ करो, एक घंटा ही करो, लेकिन रोज़ करो, वो ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक। Current Affair से जो होता है आपका जो बेस और भी सब्जेक्ट है उनका रिवीजन भी हो जाता है। तो आप समझना यहाँ पे Current Affair आपको करना है, आपको जनरल मेंटल एबिलिटी क्वांट करना है, ये डेली करना है, ठीक है ना। ये दो घंटे तो दो अभी बताऊंगा इसमें आगे। और Social Security in India, इसकी मैंने एक बहुत ही कंप्रहेंसिव पीडीएफ बनाई है, बहुत ही ज़्यादा कंप्रहेंसिव, मैं बता रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ जो है चौंसठ सत्तर पेज की है ये। और इसमें सारे जितने भी गवर्नमेंट स्कीम, insurance, बीमा, pension, भविष्य निधि, जितना भी है सोशल सिक्योरिटी, सामाजिक सुरक्षा से संबंधित सब कुछ इसमें इंक्लूड कर दिया गया है। जितनी भी डेफिनेशन, कितने ऑथर्स, कितने क्या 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 बताया गया है, सब कुछ है, ठीक। तो इसको बहुत अच्छे से पढ़ लीजिएगा पूरा, जो है कुछ भी इसमें डाउट हो तो पूछेगा। बाकी इससे संबंधित जितने भी government schemes अभी लेटेस्ट जोड़े जा रहे हैं या फिर कोई कॉन्सेप्ट है इंपॉर्टेंट, चाहे Social Security से हो, Industrial Relations से हो, Accountancy से हो, वो सब कुछ मैं किसमें जोड़ रहा हूँ, EPFO cards. ये बहुत ही जरूरी सीरीज है, इसको बिल्कुल पाँच छः दस बार रट डालना, ठीक। और ये अब देखिए, अब आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को एक बता देता हूँ चीज़ कि जब तक हमारे पास कोई टारगेट नहीं होगा तो साठ दिन में हम हमेशा कंफ्यूज रहेंगे कि ये करें कि वो करें। चाहे मैं कितने बता लूँ, कुछ लोगों का होता है कि उनको कंफ्यूज रहने बड़ा मज़ा आता है। उनको लगता है अगर मैं बताऊंगा कि ये कर लो तो वो कहेंगे अच्छा फिर इसका क्या सर, एक बताओ तो बी की पूछेंगे, बी की बताओ तो सी की पूछेंगे, जो बताओ वो नहीं करना है। ये है उनका मूल मंत्र। अगर आप इस तरीके से करते हो तो मैं आपको साफ साफ बता दे रहा हूँ, प्लीज़ ऐसा मत करना, ठीक है, ऐसा मत करना। वैसे ही दिन कम है और इस समय जो है जितना ज़्यादा आप ये फालतू क्वेश्चन करोगे, जब मैं ए का बताऊंगा तो आप बी की करोगे, पूछोगे, बी का बताऊंगा सी, तो ये इससे आपका ही नुकसान है और फिर हो सकता है कि आपको जो है थोड़ा सा यहाँ पे परेशानी हो, ठीक। क्यों? क्योंकि टाइम कम होता जाएगा, फिर आप और परेशान होते जाओगे, ठीक। और फिर मैं अगर कुछ कहूँगा तो आप बुरा मान जाओगे, तो बुरा मानने की जरूरत नहीं है, जितना बता रहा हूँ उतना करते चले आना। बिल्कुल अगर आप अपने ऊपर भरोसा करते हो तो हमारे ऊपर ज़रूर भरोसा करके अगर यहाँ पर आए हो तो ज़रूर इन साठ दिनों में अच्छे से जितना बताया जा रहा है बस उसको कर लो। हाँ, कोई डाउट है शुरुआत में या फिर कुछ भी है तो ये वाला वीडियो तो आप लोग को देखना ही, साथ ही साथ मटेरियल कैसे देखे वाला वीडियो बता दूंगा। और मैं कोशिश करूँगा कि एक मैसेज, जैसे साइंस है तो साइंस से संबंधित जितनी भी चीज़ें हैं सब एक मैसेज में डाल दूँ ताकि आप लोग को और आसानी हो सके, ठीक। लेकिन इसके बाद एक दो दिन हो सकता है ये चीज़ चलें कि क्या है क्या है पूछे आप लोग, कोई बात नहीं, लेकिन उसके बाद जितना बताया जा रहा है उसको लग जाना, ठीक। तो मतलब ऑर्गेनाइज्ड वे में, काफ़ी संगठित वे में जो है आपका ये चले। तो इसके लिए आठ सेक्शनल टेस्ट हैं, आप लोग पहले बताता हूँ, आठ सेक्शनल टेस्ट हैं और दस फुल लेंथ टेस्ट है, ठीक। तो आप लोग के सामने जब तक कोई, देखो हमेशा ये आदत रही है, जब तक कोई आपके सामने डेस्टिनेशन ना हो, कोई टारगेट ना हो, तो आपकी तैयारी क्या होती है, कभी आप इधर जा रहे हो, कभी उधर जा रहे हो, कभी कुछ सोच रहे हो, कभी कुछ कर रहे हो। तो इसलिए हम लोग टेस्ट प्लान के हिसाब से हमारा चलेगा। सेक्शनल टेस्ट है तो मान लीजिए जैसे अभी आप लोग का कम कम दिन है, ध्यान रखना, ये मत कहना कि सर इतने कम दिन मत कहना अब, क्योंकि crash course है यार, हमारे साथ जो एक साल जुड़े हुए हैं उनको कितना टाइम मिला है, उन्होंने सब कुछ एक एक ही चीज़ करी है। लेकिन मैं ये नहीं कहता हूँ कि वो लोग हायर पे उसमें आप लोग क्यों भी उसको कर लोगे, बस मैं बार बार इसीलिए कह रहा हूँ जितना बताया जाए उतना करते रहना। अब जैसे जनरल इंग्लिश का टेस्ट है तो 13 March को है वाला टेस्ट, आज है 9 March, ठीक। तो आप लोगों को क्या है कि अजीत सर से पूछते हुए और जो भी एक स्ट्रेटजी वो बताएंगे इसको फॉलो करो, और 13 March तक कुछ और नहीं सोचना है। रोज़ दस दस घंटे लगाओ इस पर, रोज़ दस दस आठ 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 घंटे लगाओ, हो जाएगा। इसमें वीडियो भी है, सब कुछ है, डाउट आए तो पूछो, कोई आपको परेशानी नहीं होगी। बस जितना बताया जाए उसमें आप अगर कई लोग ये पूछेंगे सर ये कर लें तो हो जाएगा, सर वो कर ले तो हो जाएगा, जो बता जो दिया जा रहा है उसको हटा के वो उस पर ही डाउट करने लगेंगे, तो भैया आप बता दो क्या करना है, ठीक। तो ये अगर आप इतना ही आपको पता तो आप हमारे साथ आए हो, जुड़े हो, तो कुछ तो विश्वास करो। तो ये वाली चीज़ है, जनरल इंग्लिश जितना बताया जाए उसको बस आपको करना है 13 March तक। फिर उसके बाद क्या है, Current Affair जो है 100 क्वेश्चन का वाला होगा। इसमें वैसे तो बाकी सेक्शनल टेस्ट तो 50 क्वेश्चन के, लेकिन ये 100 क्वेश्चन का होगा। ये 17 March को है। तो आप लोग क्या करना है, सीधे मंथली मैगजीन आती है हमारी, ठीक, सेक्शनल वाइज, और उसके एमसीक्यू भी होते हैं, ये वाले आपको अच्छे से कर लेनी है, ठीक। और मैं चाहूँगा आप 2000, वैसे तो जून से भी कर सकते हो, लेकिन 2020 से करें तो और अच्छी बात है। और कुछ भी हो, ये जो Current Affair की जो टेस्ट होगा और जितने भी मेरे टेस्ट हैं मैं आपको बता दूं, इनको ब्रह्मास्त्र ब्रह्मास्त्र के तरीके से आपको करने ही करने हैं। इनका जो एक्सप्लेनेशन होगा वो तो और अच्छे से करना है। Current Affair में क्या होता है, मान लीजिए आपने क्वेश्चन टेस्ट पेपर का अटेम्प्ट किया, जो क्वेश्चन आपके अभी नहीं हो पाए, अगर आपने उसका जो है एक्सप्लेनेशन पढ़ लिया तो उसके बाद अगर वो क्वेश्चन आएगा तब तो कर लोगे ना यार, तो वो उसका explanation video explanation sorry explanation PDF और अच्छे से करना है, ठीक। तो ये वाली चीज़ है। इसके बाद indian polity और इकोनॉमी का टेस्ट है। अब ये 17 के बाद 18 तारीख से जुट जाओ, और इसमें इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वॉपिक्स जितने भी हैं क्या करना है मैं ये आपको बताऊंगा। आज मैं 60 दिन की 60 दिन और रात की स्ट्रेटजी बताने वाला हूँ शाम को, हमारे स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज वाले चैनल पे आएगा। बाकी जितने भी चीज़ें आपके लिए वो आएंगी किस पे, ओनली Current Affair वाले चैनल पे, जिस पे मैं रोज़ वीडियो सुबह 6 बजे देता हूँ, ठीक। तो ये जो है 60 डेज़ वाला जो है प्लान होगा, उसमें कौन कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट हैं पैटर्न के हिसाब से, और सिर्फ EPFO का ही एग्जाम नहीं, मैंने APF, CDS जितने भी मतलब उस लेवल के एग्जामिनेशन हैं जिससे पूछे जाने टॉपिक हो सकते हैं इंपॉर्टेंट, सब यहाँ बता दूंगा। तो आप थोड़ा सा और कम समय में ज़्यादा क्वालिटी स्टडी कर पाओगे, कॉस्ट बेनिफिट रेशियो ज़्यादा रहेगा, इकोनॉमी, ठीक। तो अब जब ये 17 के बाद 17 से ही आपको 21 तारीख को वाला टेस्ट देना है, तो इसकी जो है हमने लिस्टिंग्स भी दी हैं, आपको पूरा मटेरियल तो दिया गया लेकिन लिस्टिंग्स भी दी गई है आखिरी में, जिसमें फैक्ट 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 पूरा होता है, आप लोग तुरंत उसका रिवाइज कर सकते हो कई बार, ठीक। उसका वीडियो भी है, समझो कुछ भी नहीं है जो आपके पास नहीं, बस जो बताया जा रहा है उसको तरीके समझिएगा। तो पॉलिटी इकोनॉमी का आप लिस्टिंग्स कर लो अच्छे से, और फिर 21 तारीख को इसका तैयारी करो, ठीक। और एक चीज़ और समझ लो, कि the more you sweat in practice the less you bleed in war. जितना ज़्यादा इन टेस्ट को आप गंभीरता से लोगे उतना ज़्यादा आपका एग्जाम में जो है आपको ऐसा लगेगा ही नहीं कोई आप नई जगह पे गए हो, कुछ डर ही नहीं लगेगा। आपको लगेगा कि यार ये तो हम इससे कड़ी परीक्षा से तो पहले गुजर चुके हैं, कई बार गुजर चुके हैं। तो आपका जो है एक जो मेंटल और प्रेशर, जो कॉन्फिडेंस लो होना और डर लगना वाली चीज़ है ना, वो खत्म हो जाएगी। और वो खत्म हो गई तो यार दिमाग करेगा काम बिल्कुल हंड्रेड परसेंट अच्छी तरीके से, और आप लोग पेपर को के ऊपर जो है हावी हो जाओगे, ठीक। उसके बाद क्या है, साइंस एंड कंप्यूटर का टेस्ट है 25 मार्च को। इसमें साइंस की लिस्टिंग्स भी हमने दी गई हैं, बस वही करना है और कुछ नहीं। साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाला जो है मैं अपने एमसीक्यू वाले फॉर्मेट में जो Current Affair कराऊंगा, जिसमें फ्रंटियर टेक्नोलॉजीज होती हैं, internet of things, artificial intelligence, ठीक, ये सब कुछ उसमें हो जाएगा, ठीक। और कंप्यूटर वाला, कंप्यूटर वाला आकाश सर से जो है पूरा उन्होंने करा रखा है, उसी को करना है। फिर इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल हिस्ट्री वाला जो है, अभी अब जैसे इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल है, कई लोग इसमें क्या है एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ने लगते हैं, नहीं पढ़ना है, मिडिवल नहीं पढ़ना है, इंडियन फ्रीडम स्ट्रगल की बात हो रही है। यानी कि अठारह सौ सत्तावन से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक जब भारत देश आज़ाद हो गया, ये इस बीच के जो है ही पढ़ने हैं खाली चैप्टर्स। अठारह सौ सत्तावन क्यों हुआ से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक, और इसके ना पीछे ना आगे कुछ नहीं, ठीक। और इसमें भी मैंने पैटर्न एनालिसिस कर लिया है टेस्ट एग्जाम का, तो मैं इसमें और आपको निर्दिष्ट तरीके से, स्पेसिफाइड तरीके से आपको और जो है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो बताऊंगा। लेकिन मैं ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंस, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को आपको फॉलो करना है, ये आपकी अपनी डिस्क्रिप्शन पर है। मैं खाली आप लोगों का काम का आसान करना चाहता हूँ, लेकिन आप पूरा चाहे तो पूरा भी पढ़ सकते हैं, ठीक। तो ये वाली चीज़ है। इसके बाद Social Security in India, दो अप्रैल को इसका पेपर है। International Industrial Relation Labour Laws छः अप्रैल को पेपर है। जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल है, गैप नहीं है ये टेस्ट में, तो ग्यारह अप्रैल को है ये, ठीक। तो ये सेक्शनल टेस्ट खत्म हो गए। इसमें कंप्यूटर ये Current Affair वाला टेस्ट जो है ये सौ का है, बाकी सब पचास पचास क्वेश्चन के। इसके बाद, ठीक, इसके बाद आपका दस जो है फुल लेंथ टेस्ट होंगे, और आपका जो है इसमें एक्सप्लेनेशन वीडियो नहीं होगा, इसमें आपको जो है एक्सप्लेनेशन पीडीएफ मिलेगा पूरा, ठीक, ये ध्यान रखिएगा। और इसमें जो है दस फुल लेंथ टेस्ट है, ये आपके इसमें क्या होगा एक सौ बीस क्वेश्चन के हिसाब से। कई लोग बोल रहे हैं सौ क्वेश्चन भी हो सकते हैं, हम पिछले वाले के हिसाब से चलेंगे, अनटिल अनलेस आयोग की तरफ से, UPSC की तरफ से, EPFO की तरफ से आ जाए कि भैया हाँ सौ क्वेश्चन होने वाले, हम एक सौ बीस के हिसाब से चलेंगे, ठीक। जिसमें से बीस क्वेश्चन होते हैं जनरल साइंस के, जनरल इंग्लिश के अलग, और बाकी सौ में सारे मिक्स होते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना। तो पहला फुल लेंथ टेस्ट जो होगा, या जितने फुल लेंथ टेस्ट होंगे सब होंगे एक सौ बीस क्वेश्चन के, इसमें सब मिक्सड आएंगे। आपका जनरल मेंटेबिलिटी भी है, मैथ्स भी है, इंटरनेट इंडस्ट्रियलाइजेशन भी है, पॉलिटी भी है, इकोनॉमी भी है, कंप्यूटर भी है, साइंस भी है, सब कुछ मिक्स आएगा जैसे पिछली बार आए थे क्वेश्चन उसके हिसाब से, ठीक। तो किसी एक का वेटेज नहीं, सबका मिक्स वेटेज बहुत ही बढ़िया तरीके से उसमें मैं बनाऊंगा। इसमें देखिए पहला टेस्ट है उन्नीस अप्रैल को, फिर दूसरा फुल लेंथ टेस्ट है इक्कीस को, फिर तेईस, एक एक दिन का गैप है क्योंकि अब टाइम कम है, ठीक। और पच्चीस अप्रैल को, सत्ताईस अप्रैल को आप लोग क्या करना है, आप लोग को पढ़ना है। मान लीजिए आपको फुल लेंथ टेस्ट, टेस्ट वाले दिन ही देना है, टेस्ट को स्किप मत करना, बता दे रहा हूँ, कुछ ना कुछ आप उससे सीख के ही जाओगे।
और ये टेस्ट सीरीज़ पूरी बता रहा हूँ, इसी के इर्द गिर्द ही क्वेश्चन आएंगे, ध्यान रखना, ठीक। हम पेपर आउट नहीं कराते हैं, लेकिन हमें मालूम है जिस हिसाब से अगर आपने पैटर्न के हम लोग फॉलो कर रहे हैं, अगर उसको आपने ध्यान दिया, अच्छे टेस्ट दिए, तो उसके इर्द गिर्द ही क्वेश्चन आएंगे, तो आसानी से आप लोग कर लोगे, ठीक। तो इसके बाद देखिए तेईस, अब देखो ये है कि ये फुल लेंथ टेस्ट है, ये तो अपने हिसाब से होने हैं, इनको आपको अटेम्प्ट करना ही करना है। जब भी ये बताया जाएगा दिन आप लोगों को कि आज टेस्ट किस समय है, वो तो आपको करना ही करना है। मान लीजिए आप पॉलिटी पढ़ रहे हो, ठीक, तो आप ये मत सोचो परेशान हो जाओ यार फुल लेंथ टेस्ट है, अब मैं क्या करूँ, इसमें तो मिक्सड आएगा। मैं आप पॉलिटी पढ़ लो, आपने पॉलिटी का एम बनाया कि तीन दिन में आपको करना है, लिस्टिंग्स हैं, वीडियो है, डाउट है पूछिए, तीन दिन में आप वो करते रहो। बीच में फुल लेंथ टेस्ट पढ़ रहा है, ठीक, एक दो तीन दिन थे, मान लीजिए फुल लेंथ टेस्ट एक, एक को पढ़ा, आप दीजिए वाला जो भी है, तीन को पढ़ा दीजिए। फिर आपका क्या है अगला प्रोग्राम क्या है, इकोनॉमी का, इकोनॉमी को आपको आपने दो दिन दिए, उसको दीजिए। फुल लेंथ टेस्ट अपना देते रहो, अपना जो आपने शेड्यूल बनाया है वो करते रहो, ठीक। इसमें ये नहीं होना चाहिए कि फुल लेंथ टेस्ट है तो आप जो है पता चला दिन दिन के, अब हाँ कुछ लोग ऐसे भी करते हैं भाई, एक दिन में दस घंटे बनाए, दस घंटे में उन्होंने दो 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 घंटे दे के अलग अलग पांच सब्जेक्ट कर लिए, तो वैसे भी कर सकते हो। जो भी करो, एक सब्जेक्ट करो या सब्जेक्ट वाइज एक ही दिन में दस घंटे के मतलब दो दो घंटे के स्लॉट बना लिए, अलग अलग सब्जेक्ट कर लिए, जो भी करो, लेकिन फुल लेंथ टेस्ट टाइम से ही देना, ठीक। फिर उसके बाद पच्चीस अप्रैल, सत्ताईस अप्रैल, उनतीस अप्रैल, एक मई, तीन मई, चार मई, पाँच मई और नौ मई को क्या है एग्जामिनेशन। तो ये पूरा टेस्ट हो गया शेड्यूल, टारगेट आप लोग के सामने है ताकि आप लोग जो है एक दिशा के साथ में तैयारी कर सकें। आप देखिए वही हमारे वीकली टेस्ट भी होते हैं, एडिशनल जो है ये एडिशनल है जो आपके फुल लेंथ सेक्शनल टेस्ट है। उसके अलावा वीकली टेस्ट में क्या है आपका हर संडे को, अब तो ज़्यादा संडे वनडे बचे भी नहीं है, आप लोग को टेस्ट कराए जाते हैं इंग्लिश का भी, और दो दो बार जो है इंग्लिश का दो दो बार जो है आपका जनरल मेंटल एबिलिटी क्वांट के टेस्ट होंगे। इसमें आप लोग मतलब ये आपकी प्रैक्टिस के लिए, और कई सारे जो एम सी क्यूज़ आप लोग को मिलेंगे जो कि जिसमें कि देखो साफ बात है, Industrial Relations Labour Law, आपका सोशल सिक्योरिटी और जो है जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल, इनके छोड़ के बाकी के एम सी क्यूज़ आप लोग को दिए जाएंगे, ठीक, क्योंकि इनके सेक्शनल टेस्ट ही इतने ज़्यादा हैं और जो है फुल लेंथ टेस्ट में इतने ज़्यादा क्वेश्चन हो जाएंगे कि आपके लिए प्रैक्टिस करने के लिए तैयार बहुत ज़्यादा होगा, पर्याप्त। अब देखो ग्यारह अप्रैल तक आप लोग को रोज़ दो दस घंटे की तैयारी करनी है। ग्यारह अप्रैल क्यों बोला मैंने, क्योंकि देखिए ग्यारह अप्रैल तक आपका सेक्शनल टेस्ट खत्म हो रहा है, ठीक, तो ग्यारह अप्रैल तक आप लोग को जो है दस घंटे देने ही देने हैं। अगर आपको ये ज़्यादा लग रहे हैं तो प्लीज़ एक बार समझ लीजिए, अगर इतनी आपने तैयारी नहीं करी और आप आखिरी में चाहते हो कि आपका दो महीने बस ग्रुप ज्वाइन करने से सिलेक्शन हो जाएगा, तो ये चीज़ भूल जाइए। हम आपको तैयार करा रहे हैं, एग्जाम में बैठा के आपको सिलेक्ट होना है, ठीक। हम खाली आपको बता सकते हैं, पूरी आपकी राइट पाथ आपको बता सकते हैं। हम एक आपके इस एग्ज़ाम को क्लियर करने के लिए जीपीएस हैं, ठीक। हम आपको सही रास्ते पर रखते हुए हर चीज़ जो है वो प्रोवाइड कर सकते हैं, लेकिन टेस्ट एग्ज़ाम आपको ही देना है, ध्यान रखना। तो 10 घंटे प्लीज़, अगर आप लोग इससे कम सोच रहे थे तो प्लीज़ अपने किसी भी भ्रम में मत रहिए। मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल तरीके से बता रहा हूँ, ये काम करना ही पड़ेगा। 10 घंटे तो रोज़ करने ही पड़ेंगे 11 अप्रैल तक, और उसमें से 8 घंटे जो भी अगला टेस्ट है उसकी तैयारी करिए, ठीक, 8 घंटे। और इसके बाद जो है 1 घंटा Current Affair और जनरल इंग्लिश, और 1 घंटा क्वांट और आपका जनरल मेंटल एबिलिटी करना है। फिर 11 अप्रैल के बाद से तो 12 घंटे आपको करने हैं। ध्यान रखो, प्रायोरिटी पे रखो, ये एग्ज़ाम बहुत ही ज़्यादा अच्छा भी है, पोस्ट भी बहुत अच्छी है और बहुत ही सुनहरा मौका है। सीधे जो है पता चला प्रीलिम्स वाले के बाद में सीधे इंटरव्यू है, कोई भी सब्जेक्टिव टाइप का मेंस वेंस का एग्जामिनेशन नहीं है। बहुत बहुत कंपटीशन भी है, इसलिए इतनी तैयारी तो करनी पड़ेगी। 12 घंटे में 10 घंटे जो भी आपने अपना बनाया है, मान लीजिए सब्जेक्ट वाइज बनाया ए बी सी डी ई, तो वो वैसे कर सकते हो, या फिर ए आपने 3 दिन पॉलिटी बना लिया, ये दो तरीके होते हैं ना, तो वैसे कर लो। बाकी जो फुल लेंथ टेस्ट जिस दिन है वो उसी दिन देना है, ध्यान रखना। अगर आप ये सोच लो कि मैं पूरा तैयार होके फिर फुल लेंथ टेस्ट दूंगा तो ये कभी भी ज़िंदगी में नहीं होगा। बात समझो, आपको लगता है कि यार पूरा पढ़ लूँ फिर दूंगा टेस्ट, ऐसा नहीं होता है। एग्ज़ाम वाले दिन भी आपको लगेगा यार एक महीना और मिल जाता, ठीक। अगर मान लो जैसे कोविड के टाइम पे ही हुआ था, कई सारे बच्चे अरे सर मेरा तैयार नहीं हो पाया है, अरे सर क्या बताएं वो 4 अक्टूबर को पहले जब टेस्ट था और सर कुछ महीने और मिल जाएं, वो डेट बढ़ गई। फिर जब अब टेस्ट होने वाला, अब वही लोग अभी भी आके अरे सर 2 महीने और बढ़ जाता, तो जो रोने वाले हैं वो रोते ही रहेंगे, ठीक है ना, क्योंकि उनको जो है खाली कंफ्यूज रहना, रोना, ये सब बाकी माहौल ख़राब करने वाली बात है। मैं किसी पर्टिकुलर को नहीं बोल रहा हूँ, ये चीज़ें जो मैंने एक्सपीरियंस करी वो है। तो कुछ ना कुछ तो टाइम आपको हमेशा जो है कम लगेगा ही लगेगा, उस पर ध्यान ना देते हुए आपको क्या करना है, 10 घंटे सब्जेक्ट टॉपिक जो भी आपने अपना syllabus. और देखिए मैं इसको इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि वन साइज़ फिट ऑल नहीं हो सकता, अलग अलग लोग के पास अलग अलग टाइम पे अलग अलग टाइम पे वो पढ़ते भी हैं, अलग अलग समय है, तो इस और अलग अलग वो भी है कि वो किसी के पास मान लीजिए सुबह 2 घंटे, किसी के पास 8 घंटे शाम को हैं, तो इसलिए आपको ये, आप स्कूल में भी नहीं हो यार, आप इतना तो खुद से आपको ये कर ही सकते हो ना, इसलिए वन साइज़ फिट ऑल नहीं बताया गया। बस मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ कि या तो आप एक सब्जेक्ट वाइज बना लो कि 3 दिन में ये ख़त्म करना है, या फिर आप हर दिन जो है आप ये बना लो 2-2 घंटे में, और 2 घंटे मतलब बनाना है, हर दिन का प्लान बनाना है, समझना पूरे जो है दो तीस साठ दिन का प्लान मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन आपको हर दिन बनाना है कि भैया फला टाइम तक मैं ये पढ़ूंगा, ये पढ़ूंगी या जो भी है, ठीक। एक एक घंटे में 50 मिनट पढ़ो, लेकिन वो पढ़ो ऐसे कि 3 घंटे के बराबर हो, ठीक। ये सारी जो मैं लर्निंग दे रहा हूँ ये निचोड़ के ये आधे घंटे में ये वाला वीडियो अच्छे से देख लेना पूरा, तभी आप लोगों को जो है बढ़िया से समझ आ जाएगा, ठीक, ताकि फिर आप कंफ्यूज नहीं होगे। 10 घंटे आप लोगों को पढ़ना है जब फुल लेंथ टेस्ट चालू हो जाएंगे, 1 घंटा फिर भी Current Affair जनरल इंग्लिश करना है और जनरल मेंटल एबिलिटी क्वांट करना है। आप अपना डेली शेड्यूल बना सकते हैं। 11 अप्रैल तक आपका 10 घंटे और उसके बाद 9 मई तक 12 घंटे एटलीस्ट देने हैं आप, एटलीस्ट। जनरल साइंस में देखिए, जनरल इंग्लिश में क्या है, सारा मटेरियल सब कुछ दिया जाएगा। अभी हम लोगों ने एक नया इंग्लिश क्विज चैनल भी चालू किया, उस पर क्विज आप लोग को मिलेंगे। मंथली द हिंदू जो न्यूज़पेपर है उसका मंथ वाइज वोकेबलरी भी मिलेगी, जिसमें आप लोगों को जो है, क्योंकि द हिंदू से क्वेश्चन पूछता है सी डी एस में, ई ए पी एफ ओ में, इन सब में पहले उसने वोकैब से पूछा। वोकैब पे मैं, आप लोगों ने मेरा वीडियो अगर देखा है तो उसमें मैंने बताया भी है कि वोकैब से आप लोग के बीस में से कम से कम से कम ग्यारह बारह क्वेश्चन पिछली बार सॉल्व हो सकते हैं, तो इस बार भी ऐसी सिचुएशन होने के पूरे चांसेस है, इसलिए अलग से हम लोग आप लोग के लिए देंगे। ठीक, वीकली और ये टेस्ट ये सब होता ही है, पूरा मटेरियल आप लोग मिलेगा। ठीक, कोई भी डाउट हो अजीत सर से पूछ सकते हैं। हिस्ट्री में अठारह सत्तावन क्यों हुआ से लेके उन्नीस सौ सैंतालीस तक कराना है, इसका पापा वीडियो सब कुछ दिया गया है, लेकिन अभी हम लोगों ने इसकी लिस्टिंग्स प्रोवाइड करी हैं। लिस्टिंग्स पे फोकस करिए मॉडर्न हिस्ट्री की, ठीक, उस पर फोकस करिए, डाउट पूछिए, इसका वीडियो भी है, सब कुछ है। बस आपको क्या है, आप अपना बनाओ, अच्छा ठीक, दो घंटे बैठ के मुझे वीडियो देखना है, फिर उसके बाद जो है मुझे इसका पीडीएफ पढ़ना है, ऐसे बना लो पूरे दिन का। ठीक, हर एक दिन का बनाना, ना एक हफ्ते का, ना जो है पूरे महीने का, एक एक दिन का रोज़ बनाइए प्लान आप। आ, कल का आज रात को बना लीजिए, ऐसे करिए, जैसा भी सही लगे, बस एक दिन का करना है। बाकी ये सब चीज़ें आप जो है पीडीएफ में पढ़ लीजिएगा, ये पीडीएफ भी आप लोग को मिल जाएगी, डाउट सारे सॉल्व किए जाएंगे, जो भी डाउट हो सब पूछेगा। जनवरी 2020 से जो है आप लोगों का current event and development issues में पढ़ना है हम लोग। जनवरी 2020 से 15 अप्रैल तक का होगा आपका। हम लोग आप लोग को PDF, video, monthly current affair और एमसीक्यू वाली फाइल सब कुछ देते हैं। government schemes लेकिन जो है बहुत ज़्यादा पूछी भी जाएंगी और सब कुछ जो है Social Security वाले उसमें, EPFO cards वाले में, और जो है अलग से साइन जो रोज़ Current Affair मैं देता हूँ उन सब में करंट government schemes आपकी इंक्लूड करी गई हैं। ठीक, और इसके अलावा मैं सोच रहा हूँ कि आप लोग के लिए एक मर्ज करके गवर्नमेंट स्कीम जितनी भी हैं वो भी दे दी जाएगी, तो चिंता मत करो। क्या देना ये हमारी जिम्मेदारी है, क्या करना है जो हम बता रहे हैं वो आपको करते जाना है। ठीक, तो ये वाली चीज़ है। और गवर्नमेंट स्कीम जो है पिछले, ये ऐसा नहीं जनवरी 2020 के पहले की नहीं आ सकती। पिछली बार जब एग्ज़ाम हुआ था 2017 के शुरुआत में, तो 2014 14 तक की भी उन्होंने पूछी थी। UPSC यही कहानी है उसकी, अनप्रेडिक्टेबल पब्लिक सर्विस कमीशन है, ऐसा होता है। ठीक, इंडियन इकोनॉमी और पॉलिटी के लिए जो है अभी रात में जो मैं अभी स्ट्रेटजी दूंगा उसमें टॉपिक्स बताऊंगा, उसको देख लेना। बाकी इन दोनों की भी लिस्टिंग्स दी गई हैं, इकोनॉमी की नहीं दी गई लिस्टिंग्स, इकोनॉमी का मैं आप लोग को वो बता दूंगा और बाकी आप लोग Paid Group में ही पूछ सकते हैं। ठीक, जनरल अकाउंटिंग प्रिंसिपल्स के लिए ऑलरेडी जो है बाइलिंगुअल कंसाइज जितना रेलेवेंट है उतना नोट्स दिया गया, इसको पढ़िए, इससे कुछ भी आपको डाउट होता है तो पूछिए। वीडियो इसकी जितने जो भी डाउट पूछे है ना, कुछ मैंने वीडियोस दिए भी गए हैं, पूरे वीडियो सीरीज देने की जरूरत भी नहीं है, वीडियो फ्री वाले हमारे जो है उनके लिए है, लेकिन वन टू वन गाइडेंस हमारे जो है Paid Group में होता है, तो आप वहाँ से पूरा उसका फ़ायदा उठाइए वन टू वन। ठीक, आप पूछ सकते हैं। N C E R T eleventh class की है, उसमें देखिए दो चीज़ें हैं। पहले तीन चैप्टर आप पढ़ सकते हो, थोड़ा ईजी रहता है, जिसने भी कॉमर्स साइड ली होगी तो इलेवंथ क्लास की एन सी ई आर टी उसने भी पहली बार ही पढ़ी होगी, तो वहाँ के तीन चैप्टर आप पहले पढ़ सकते हो। साथ ही साथ जो Accountancy की इलेवंथ क्लास की एन सी ई आर टी है उसमें कंप्यूटर से संबंधित पार्ट टू में, इलेवेंथ क्लास पार्ट टू में कंप्यूटर से संबंधित बारह और तेरह चैप्टर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उससे कंप्यूटर के आपके क्वेश्चन भी हो सकते हैं, ठीक। और यहाँ पे यह है Industrial Relations और Labour Laws का जो है आपका रेलेवेंट जो भी है कंसाइज नोट, आपका वीडियो और आपका जो है उससे रिलेटेड current affair का वीडियो, Labour Laws का जो है बेसिक लॉज जो है उनका वीडियो पीडीएफ और इकोनॉमिक सर्वे में जो लेबर लॉ रिफॉर्म्स हुए हैं उसका पीडीएफ, सब कुछ दे दिया गया है, ठीक। आप लोग को खाली वीडियो पीडीएफ पे ध्यान देना है, ठीक है। जनरल साइंस और की लिस्टिंग दी गई है, उसको देख लीजिए। अभी अभी के लिए बता रहा हूँ ये करना है क्योंकि अब टाइम है कम। ये एन सी ई आर टी और इन सब पे जाने की कोशिश मत करिएगा। बाकी साइंस एंड टेक्नोलॉजी, साइंस में आपको बताऊँ पिछली बार एक क्वेश्चन आया था, स्क्रैमजेट से पूछा था, तो बहुत ज़्यादा इसमें घुसने की ज़रूरत नहीं है। जी लिस्टिंग्स पढ़ लीजिए। अब मान लीजिए इस बार चार पाँच पूछ लिए तो इसलिए ऑन द सेफर साइड जो है कोर क्वेश्चन एक ही था, वो भी current affair से था, स्क्रैमजेट उस समय टेक्नोलॉजी चल रही थी, वो उससे पूछा गया था। जैसे रोज़ सुबह मैं current affair कराता हूँ तो अब तो देखिए वो आप नहीं कर पाएंगे, लेकिन मंथली वाला जो होता है या फिर जो मैं टॉपिक्स एक्सपेक्टेड टॉपिक्स दूंगा और जो एमसीक्यू वाले फॉर्मेट में, क्वेश्चन आंसर वाले फॉर्मेट में जो current affair में आपको कराऊंगा, ठीक, उससे जो है आप लोग का साइंस का भी कवर हो जाएगा पूरा। ध्यान रखना। कंप्यूटर के लिए आकाश सर ने दे रखा है मटेरियल, उसको आप देख सकते हैं, उसको वीडियो में ही पूरा बताया गया, ठीक। बाकी जो मैंने आपको अभी N C E R T eleventh class Accountancy की जो है बुक है एन सी ई आर टी की, उसमें पार्ट टू वाले में चैप्टर बारह और तेरह बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कंप्यूटर क्वेश्चन तो वहीं से हो सकते हैं आपके पूरे। जनरल मेंटल एबिलिटी और क्वांट भी आकाश सर कराएंगे, पूरे पूरे डाउट क्लियर करेंगे। Social Security in India जो है आपका मैं करा रहा हूँ पूरा, इसमें जो मैंने पीडीएफ दी है बहुत ही कंसाइज चौंसठ सत्तर पेज की है, हिंदी इंग्लिश में अलग अलग नंबर्स हैं इसलिए बता रहा हूँ। तो उस वो इसमें मतलब इसको आपने पूरा कर लिया है, जो भी डाउट है पूछो मुझसे आप, कोई टेंशन नहीं है। इसको अगर आपने कर लिया तो इसके अलावा से एक भी क्वेश्चन बाहर से आने की संभावना है ही नहीं, ठीक, नाइन्टी एट परसेंट मैं कह रहा हूँ आपसे, ठीक। और इसके जो भी इनिशिएटिव जो भी चीज़ें हैं सब EPFO card में भी लगातार कवर कराई जा रही है, बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो इस तरीके से मुझे लगता है आप लोगों को समझ में आ गया होगा पूरी चीज़ की किस तरीके से हम लोग आगे बढ़ेंगे। टेस्ट का प्लान दे रखा है, स्टडी प्लान दे रखा है, किससे पूछना है, क्या है, सब कुछ। साथ ही साथ अब क्योंकि आपके दो दो मटेरियल ग्रुप हैं, एक तो एक दो ग्रुप हैं आपके, सॉरी, एक तो मटेरियल ग्रुप है जिसमें कि हम लोग सिर्फ मैसेज कर पाते हैं, दूसरा discussion group है जिसमें आप लोग मैसेज कर पाते हो, क्वेश्चन पूछ पाते हो। तो मटेरियल ग्रुप में जो भी चीज़ दी जाएंगी वो आपको ज़रूर देखनी है, पढ़नी है। अब इस मटेरियल ग्रुप में जो है Social Security का मटेरियल कहाँ है, पॉलिटी का मटेरियल क्या है, किस तरीके से मटेरियल देखना है, इसका वाला वीडियो भी मैं एक मैसेज भी दूंगा ग्रुप में, FOUNDATION मैसेज होगा, उसमें याली पीडीएफ होगी, इसका वीडियो होगा, सारी प्लेलिस्ट होंगी जो ज़रूरी है EPFO में फॉलो करने के लिए। साथ ही साथ उसमें एक वीडियो ये भी होगा कि मटेरियल कैसे देखें, ठीक, ये मटेरियल कौन सा, स्टडी मटेरियल, और कोई मटेरियल नहीं है। तो ये वाली चीज़ है। तो इस social security, economy, polity, industrialisation कैसे सर्च करना है, क्या है, सब मैं उसमें बता दूंगा। चार पाँच मिनट का छोटू वीडियो होगा, उसको देख लीजिएगा। और जो लोग और भी देख रहे हैं ये वाला वीडियो, यूट्यूब पे या फिर पर्सनली कोई किसी ने अफोर्ड किया तो आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं वाला Paid Group हमारा। जल्द से जल्द करिएगा, टाइम है कम। Eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पर कॉल करके एडमिशन ले सकते हैं, ले सकते हैं। तो चलिए चलते हैं और खूब दम लगा के पढ़ाई करिए, टाइम है कम, करिए पढ़ाई फुल जोश में। ठीक, जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।